प्रमेश्वर की मैमा हो अमेन हालेलुया और ये बारिश का समय आ चुका है और जब धूप आता है फिर हमें तकलिफ होती है बारिश होती है तो भी तकलिफ होती है आपको तकलिफ हो या कस्ट हो और ये प्रकृति को जब धूप चाहिए तो धूप मिलता है और ये इस प्रकृति को भारिश चाहिए इसलिए परमेश्वर जो है बारिश नमीदा है और इस प्रकृतु को थंडा चाहिए, इसके लिए थंडा वाला समय भी देता है अगर आपको अच्छा नहीं लगता अब दूसरे प्रदिश में चले जाए अब दूसरे जगह पर जा सकते है और डार्जिलिंग के वो उस पहड के उपर और टम्परेचर जो है माइनस में होता है और सिप्टेムब र माइनस सभी वो अचाहिए और सिनिद्वर उयक्त परोप तो वो लो लोग उस पहड से उतर कर नीचे सिली गुरी में आजाए या फिर नजदिक कोई दुसरे जगर पर वो लोग चले जाते हैं और पांच-छे माहिने तक वो लोग घर रेंट पर लेकर चले जाते हैं अगर थंड से बचना है तो नीचे होतरना है और थंड का समापत हो गया तो फिर से ऊपर चले जाना नो मुंबई में पानी की बहुत जरूरत है इसलिए परमीशर पानी भी जादा देते हैं अगर हमें अच्छा लगे या ना अच्छा लगे यदर एक रोंडे पर रह सकते हैं ने तो किसी और देश में जा सकते हैं वर्ष में कोई पर नहीं पर चर्च आये बिना नहीं रहना और थन्ट जादा हो गई है आज मैं ब्लैंकेट ओड के सोंगा करके नहीं कहना ये वातावरन उचना कोड़ा कोई भी वातावरन क्यों नहीं पर परमिश्वर की कलीशा में चले जाए अगर जाते होंगे तो आप ऑस्पिटल चले जाए अगर बूग लगती है ये मानकर आप घर में बैटकर खाते नहीं संडे चर्चटा इंगाड़ संडे वच्चे से अलने हो और कलीशा संडे आते ही आप कलीशा में दोड़ते हो अब परमिश्वर के कलीशा में दिखाए देना है अगर ऐसा हो तो आपका ही नस्ट होगा होसा और ऐसा करोगे तो आपका नस्ट होगा परमिश्वर का नस्ट नई होест Americans परमिश्वर को अइसा और प्रमिश्वर को यह नस्ट नहीं इस ट्रिष्टी में रहने वाले सरह रहने वाले सारे निष्ट लोग उटु सारे मुझक्राद करना उट्राद करना उट्सक्ट YES किसकाो किसका होगा जब आप ये बात को आप समझेंगे पर और बहुत चारी लोग या रास्ते में गूमते रहते हैं तूपस का न ये ठूपर जाते हैं कुछ लोग तैयर की उपर जाते हैं और वह सारे और पैर पानी में बहते रहते हैं और एक लकडी लेकर उसे ऐसा ऐसा पीछे ड़ेते हैं और रोड के ओपर नदी रोड के ओपर समुद्र करके टीवी में दिखाते हैं जिस दिन आपको ये बात समझ में आएगा परमेश्वर का कोई नस्ट नहीं ये नस्ट आपका है ऐसे बाड में भी आप लोग ना हो लेकर कलीशा में आ जाएंगे अगर ऐसा ना हो आपके लिए एलिकाफटर भी आगर बेज़ेंगे तो आप कलीशा में नहीं आएंगे आप नहीं आएंगे परमेश्वर की महीं महीं हो वो परमेश्वीर की और दोरते हुए चले जाएंगे अट्टु थरवाता यूदुल पंडगा वकटी वच्चनु गनुका एसु यरूश्यलेम नको विल्यनू यरूश्यलेम लोग गोर्रेला द्वारम देग्गरा हेब्री बाषलो बेतेस्ता अनवडिन वका कोनेरु खलदु दानिकी आईदु मंटपमुलू का लवो आगुदा मंडिकड़ा बेतेस्ता अनेट वड़का कोनेरु उन्नादी बेतेस्ता नामका एक कुंड है एक कुंड है और इस कुंड में क्या रते हैं इस कुंड का अर्थ क्या है नील तो निन्ड ने टोंटे को पैद्द बावी आनते ना और पानी से बरहुआ एक बड़ा कुंड चेरुआ या फिर हम खालवा नहर कह सकते हैं नाला कह सकते हैं स्वाली तालाब चेरुआ ओके या बड़ा कुंड पैद्ध अनि दुरुआ अंटे बावी आपको पता है क्या होता है वह जो होता है बहुत बड़ा होता है इससा चोड़ा होता है और उसकी गहरा ही जादा नहीं रहती मानिशी दान लो के कॉंड़ बाटकों दूखताड़ दिग दे नडश कंड़ पातर लोपल की और वो मटका लेकर मनुष्य जो है उसके आंदर घड़ा लेकर चले जाता है और दोनु घड़े को भर कर पकड़ कर आइसा भाहर निकल जाता है और वो ऐसा कुवा सब जगह दिखाई नहीं पड़ता है वो अच्छी रेती से भरा हुआ जगह पर दिखाई पड़ता है और ऐसा खोदते समय जब पानी निकलता है ऐसे जगह पर वो मिलता है और हमारे जगह में ऐसे हाथ से ही कुवा खोच सकते है और वो पानी आज के लिए वो कोई संदर्ब के रूप विशह नहीं है आज के दिन हम लोग लेने का विशह यह कुंड नहीं है और कुंड के अंदर का पानी नहीं है और वो 38 साल से वो मनुष्य जो वहां पर था जो पक्षपाती था वो 38 साल से वहां था वो उसका विशह भी नहीं है आज के दिन हम लोग आज के दिन हम लोग आज के दिन हम लोग क्या दिखतें वहां पर एक द्वार है और वो जो द्वार है उसका नाम बेड का फोटक है और वो द्वार का नाम क्या है उस द्वार का नाम क्या है हमारे कलीश जो मेंन डूर है वो कुल कराते है और जो से थारा है वो यह है जैसे है ये उसे नहीं करते हैं यही यह है और यह बेढ आने का दूर है अकट उनन्होंट वहाँ पर जो दूर वह वह पर पाँच ओसारे दिखते हैं वहाँ पर क्या दिखते हैं वह पाँच आई दू पांच क्या है उसका अर्थ है पांच कलीशा मंटपम अर्थ में मिटी कल्यान मंटपमू मनटपम अधी मनटपमू अधी मैं जब पढते हैं इसे कल्यान मंटप करके कहते हैं और इनलuu मंटपमू मंटपमू और तेलकू में मंटप करके कहते है मंटप उट्टे प्रदेशं मिगा तो वहां पर आग आने वोर्दिश नहीं मंटप निक मंटप अंटे कारों मंटप का अर्थ है आग और वो जलने वाला प्रदेश आ रेट आझा दो वो नहीं और वो मंडप जो कहते हैं वहाँ पर एक शट के समाने वहाँ पर कुछ लोग रहते हैं यह कहां पर है यह कहां पर है यह मंडप कहां है अगर चाहर का नाम क्या है और ये बेटेस्ता कहां पर है और ये बेड़ का फाटक कहा है ये मंडब कहा है यरूशलेम में है इस बात को ध्यान में रखे ये सारी चीजे कहा है यरूशलेम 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 है कर देश में है और और वो एक समय में इस्राइल में हुआ कर दो अदी विफाग इंप बढड़ी और उसका विफाजन हो गया यूदा आ प्रदेश हो गया तो यूदा यूम वह का राजदानी को नहीं दें और उस मैं समीप में रहने वाला प्रदेश है यंदु कुम मंदिरम देखरों न दिदी और ये किसली है उस मांदिरमो वो मंदिर जो है आ देवुनी लक्षनमलो तोटी निम्पवड़ीन ट्वंटी प्रदेश महीं उन डाले और वो परमेश्वर के लक्षन से भरा हुआ प्रदेश होन परमेश्वर की शक्ति को पाया हुआ मंदिर होना चाहिए ये मंदिरम आइना कोड़ा आइना जीवमो अंदुलो निवसिंचे ट्वन टी प्रदेश समय उन डाले प्रमेश्वर का प्राण उसके अंदर रहनेवाला प्रदेश होना चाहिए येहुदियों का एक परव आया यरुस्यलेम क्यों जाते हैं यंदू कंटे किसलिएए देवनी आलायम को प्रमेशवार का जो आलाय जो है वो यरुस्यलेम में धी अब देवनालयम यरुस्यलेम में धी एवर असनैरी पटिकर की trabalhar यहां पर कोण आ रहे हैं? यूध लो सुनार और क्यूँ आरे हैं इन्दू का सुनार वार हैं पंडग छेसकोटानी का सुनार वहां पर पर्व मनाने के लिए यहूदी सारे आरे हैं और बाकी जो यहां वार रहने वाले देजों लोग भी आ रहे हैं जिनों नो भी व्यवस्ता को ये परमेश्वर का ग्रंते करके स्विकार किया है और वो सारे लोग अभी इस मंदिर में आना है जिनों ने इस ग्रंत को और इस ग्रंत का स्विकार नहीं किया है वो लोग जब दूसरा ग्रंत लेते हैं और उस ग्रंत का अनुसरन करके वो दूसरी तरव जाते है अरे एक देवाले को मंदिर का अलग-अलग ग्रंत है हमारे मंदिर में ये पवित्र ग्रंत है आरोजू यरुशलेम लो उस दिन यरुशलेम में धर्मसास्तर मुन नदी व्यवस्था थी आ धर्मसास्तर मनू और उस व्यवस्था को कुछ फरीसी लोग ने स्विकार किया कुछ फरीसी लोग ने स्विकार किया कुछ मादी लोग ने ग्रीक देश के लोगों ने कुछ यहां एशिया से आये वहां एशिया से आये थे वार अंदर खोड़ा वह सारे लोग इधर्मसास्तर मनो जीवग्रंद मगांगी करिंचार इस व्यवस्था को जीवन का ग्रंत के रूप में स्विकार किया इसके अंदर जो परमेश्वर है वो जीवित परमेश्वर करके स्विकार किया वैसे वो लोग जोग आते हैं वो दुनिया के चारू तरफ से लोग यहां पर जो आते है अंदूलो उन मढ़िख्याओ अरोज अकिड़के बेकर तरफुन रोच्किस रूण इश्वेश्व मसी वहां पर जाते हैं इंस कुण जाते हैं इंद्वकर अकरदा किड़के यह दू बेतर सटर अक कियो जाते हैं कि अधिकलतनाद अधिश्य मसी वहाँ पर क्यों जाते हैं कि अधिश्य मसी वहाँ पर पर्व को मनाने के लिए जाते हैं वह रोगियों को चंगा करने के लिए समाचार बताने के लिए वाके में नहीं जा रहे हैं वहाँ पर पहुंचने के बाद वह काम कर रहे हैं इन बातों के पस्चात यहूंदियों का एक पर्व हुआ और एश्यु येरुश्यम को गया यह मनदासंदी क्या लिखा है यह जेटान के लिए जो है कौन मनाते हैं जो वाके में खुशी और आनिंदित होते हैं वही पर्व मनाते हैं किया मैंने गलत कहा क्रिस्मस अगये अब को बटल को नहीं बले अब को जो नाया कपड़ा नहीं मिला है अब का मन कैसा रहेगा कि आप लोग बताएए अब मुझे कोई फरक नहीं परता करके बोलेंगे अब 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 क्या कहेंगे साल में एक बार त्या हो राता है और साल में एक बार ही विवा का दिन आता है आरोजे मार्केट क्लोज उंट दनीको और उसी दिन आपके लिए मार्केट बंद रहेगा साल में भूर लोग बूल गया मैंने क्या बूल गया इस बार वाकी में अपना जनम दिन बूल गया रोज दाट पहिं उनका जनम दिन बूल गया वह दुसरा दिन जब याद आया तब भी नहीं बिला रोज दुसरे दिन युद डेट अज का डेट क्या है 17 17 कि अच्छा निन इन्टी कल क्या था 16 तारिक था जब हम लोग भूल जाते हैं और परिवार के सारे लोग अगर कुछ वस्तु नहीं खरीते हैं बूलना नहीं, कुछ अगर नहीं खरीते हैं उस दिन पूरा हम लोग चर जाएंगे चलो आप जाओ, मैं बाद में आऊंगा आप जाओ कलीसा में नहीं आते हैं सभी लोग ने नहीं कपड़े पे नहीं, मैं केसे मन सलो संतोश्म लेदो मन में खुशी नहीं और डिसेंबर 24 तारिक को आपके जन्व दिन को नया कपड़ा में ने खरीत के दिया ना एक दिन है ना आप 25 तरिक पर्व का मतलब है जिसका मन में खुशी और आनंद रहता है वही मनाते हैं और यूदियों को जो पर्व चाहिए होदा पर्मेशों ने अच्छा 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 तो चार पर चाल होने के बाद डादιο है ये अच्छा अच्छ को अनुजह होने के बाद डाइडिया अच्छ Hey वहाल पर्द्द्द्स ने के अच्छ...... अज किदीन सभी लोगسم व्हाज ड़ीज। ऑपी फर्द्स ने कहते हैं बंदकलू परव जो है मनीष येपुड़चे शकुड़ड़ अंधू झान जब वह खुशी और आनंदित होता है मैं किसा लिए परव को नहीं मनादा मैं हर दिन खुश रहता हूं इसलिए मेरे लिए हर दिन जो है परव का दिन और उस दिन मेरे लिए कोई स्पेशल चीज नहीं है और यहां देखकर चाहिए यह चीज नहीं है और दुसरे बार आता है पाजबन साब यहां पर दुसरा चीज है और दुसरे बार आता है न दुझा मेर अशुरिवाद देता है इसलिए मेरे लिए हर दिन सुपरकता है मुझे साल में स्पेशल कोई एक दिन या दो दिन नहीं है और आप भी इसी तरह से रहना है इसलिए में आपको सिकारा है चलो ठीक है सब लोग मिलके शाला से बटीट दिरी को से चंगा नहीं पुड़ एरुश्लेम कहल नहीं तो डाजलिंग वागा यहां वाँ गुमकर आग पोर्टिको को कहते हैं पोर्टिको का अर्थ क्या है वरंडा करके कहते हैं बरांदा लोग उसे लिविंग रूम या फिर हॉल कहते हैं और उसके बार जो है वो बरंदा है अभी हमारे लिए तो आपार्टमेंट वारण अाहिए ऊसी लिए जोिए कोई रहने के लिए हैं और रोगियों के रहने के लिए लावर कोसूव निवास स्थलम भान estas pan रहने के लिए वाँ पर रोगियों कई रहने के लिए हैं यवळ कोसू किस लिए हैं किस लिए हैं किस लिए वो पांच हो सारे हैं कभी कभी हम लोग हॉस्पिटल जानी की जुरूरत पड़ती है डॉक्टर जो है बिल लगाता है और वो बिल लगा दिया पचतर हजार रूम चार्जी फाइटाउजन रूपी संटनर रोज की उसमें लिग दिया है रूम चार्जेश फाइटाउजन हर दिन का अधूसी डॉक जानी है रूम चाहिव अधूर्श के लिए पांचेजर पांचेजर करके पूछ टॉक्टर ञींटा कंसल्टिंग चार्जज मेरा इतना है नर्स नर्स चार्ज़ेस इतना है ऑक्सिजिघन के इंजेक्शनींगी केंता इंजेक्शन मेडिसिनली केंता वती जोने और इसंके इतना है उसके लिए बड़िच को नौंगे शारी चार्जस वाइक तौसन बेट चार्जस पांच हजार आद्य बड़िच कुंटा मा वही कट्ड़ते हैं अधि कट्टे टप्ड़ू जब भरते हैं यह मनटा मनटे क्या कहते हैं डक्तर डक्तर मैं ठीक हूं ना मैं ठीक हूं इंट के लच्छा क्या में घर से जा सकता हूं नो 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 इंकरेंट रोज लो डाला टो डॉक्टर ने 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 और दो दिन रहना है आप जो कहेंगे वो मैं घर पे करूंगा तिन नो आप नहीं खाऊंगे बोले वो नहीं कहांगा मैं कहीं बार नहीं जाओंगा ने बड़कोंटा नो बेड के उपर ही रहेंगा और हाथ तो अवाके में नहीं कुह लांगा क्योंकि 10,000 रुपए अगर बेड चार्ज होगा तो आप घर चोड़कर वहां पर ही सोगए क्या डॉक्तर के पास दिमाग नहीं है अगर वो बेड चार्ज होगा अच्छा खाना वहां मिलता है कंसेशन लगा डिस्काउंट लगे दो संधिंग अटर गदा कंसेशन या डिस्काउंट पर चांटीन का खाना है अधी देन अच्छ वो खा सकते हैं अखडबणकोच वहां पर सो सकते हैं आपको डिफ्रेंस समझ में आ रहा है यंत बिल उन्टे जितना बड़ा बिल होगा उतना जल्दी ठीक होकर आप घर चले जाओगे और लाखों ऑस्पिटल का बिल सागरा परमिशल की महमों करके कहिए और होस्पिटल का बिल जो है लाखों में है आप लोग प्रात ना कीजिए वह लाख रुपे आपके पॉकेट में हैं अकड़े उन्डी प्रभू वह अपने पॉकेट में ही रख रुपे दोक्टर के पास नहीं मेरे पास ही रहना है मुझे अच्छी सेहत देदेजे रिंड सार लगा दे नालक साल प्रात ने तो रोज की ने नो दो बार नहीं चार बार में दिन में प्रातना करूँगा अक मं मझब नहीं रह रहूना है एक होस्पिटल जो है लौज का रहूंना है होस्पिटल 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 ही होना है शॉट विजट का समातर में fais शोटी सी विजिट के लिए वहां पर फूदेस वन डे थ्री डेस इंडिके लपाली दो दिन तीन दिन बस उसके बाद गर चले जाना अलेलुया बैटेस्टा ने ट्वटी हीलिंग सेंटर तर तक गरा इस बैटेस्टा नाम का हीलिंग सेंटर के पास एंपलेस एड़िए यह क वो और एक शरीर के अंदर जितने भी रोग है वो जाने के लिए बैटेस्ता जा रहे हैं और वो वैसे ही बैतिस्ता में आ गए यहाँ पर एक वैक्ति दिकाई पड़ता है एश्यु मसी इस संसार में जन्म लेने से पहले है यह वहाँ पर उनसे पहले से बैटे है एश्यु मसी का जन्म जब इस दर्तीव का उपड़ता है और उनको जो है लखवा लखके पांच साल हो गए अना? जाद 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 छे साल हो गए क्योंकि एश्यु मसी सिफ साड़े तेतिस साल जिए है इस वेक्ति की उम्र कितने है कितने साल से वह यहां बैटे 38 साल से वहां पर बैटे है यहां पर क्यों बैटे है मैं पानी के अंदर जाने से पहले या फिर कोई आकर मुझे पानी में गिराने से पहले और कोई तो आगे जाकर चंगाई को पाकर वो घर चले जा रहा है मैं तो यहीं पर हूँ प्रभू कितने साल बीद गए? 38 साल बीद गए अगर वो उसारे नहीं होते वो दुसरे दिनी वहां से चले गए होते मंडप वो सारे की जरुरत नहीं होना है हीलिंग सेंटर में मंडप नहीं होना है इसका अर्थ क्या है? और परमेश्योर की स्वस्तता जो जगह पर होती है चंगाई जो जगह पर रहती है वहां पर रोगी जो है ज्यादा समय तक नहीं बैठना है और उनकी जो बीमारी है उसके अंदर से चले जाना है और वो भार निकल जाना है और वो बीमारी जो है भार निकल जाना है अमेन हाललूया मनिश्य नी प्रति रोज ये दो वक़ बले हैने तो पटकुट आना उटन दी और मनिश्य को हर एक दिन कोई ना कोई कमजोरी पकड़ती रहती और मनिश्य जो है उस सारी कमजोरी को छुड़ा कर भार निकल जा आपके अंदर वो कमजोरी ऐसा बैठना नहीं है 38 साल से वो भीमारी जो है उसके अंदर ऐसी बैठी थी और उससे भार निकाल देना है और निकाल देना है आपका विश्वास आपको चंगाई देता है आपके विश्वास का उपिवक कीजिए हर एक बिमारी से के यह एश्वमसी के नाम से यहां से हट अगर आपको ऑसकी आदत लग लिए तो वो नहीं जाएगा तो बीमारी की आदत मतलगा के लो जो स्फश डर्द के आदत मतलगा के लो उसे भार बहुज दो आप परमिश्वर के पास जाके पूचिए प्रभू आपने जो ये प्रतिक्या की थी जब मांगोगे तो मिलेगा मैं मांग रही हूँ मांग रहा हूँ प्रभू मेरे अंदर का रोक बीमारी को निकाल दो प्रभू एश्व मसी के नान से निकाल दीचे आप लोग मांगए आप लोग प्रभू के पास जाके मांगए आप विश्वास करो वो आपको चंगा ही ने अपके आंदर से सारे रोग और बीमारी बहर चले जाएंगे और है बिमारी एश्व मसी के नाम से बहर जाना है लास्ट फ्राइडे पिछले फ्राइडे ये फ्राइडे नहीं उससे पहले हमारे चर्च बुलेटन की ग्रूप में एक व्यक्ती जो है वो अच्छी सहत नहीं है करके उसको मैसेज आया तो एलिया ने मुझे कॉल करके कहा डॉक्टर्स तेन परसंट को ड़कास मे बठ लेटन चेपर अबक्टर्स जो है दस प्रतीशत भी बचेंगे करके नहीं कह रहे हैं और वो वेक्ती हॉस्पिटल चले गया वो अपने सेंसेस में नहीं था उस अपना सेंसेस भी नहीं ह nervous सब्सक्राइब पास्टर साब उनका कोई होप नहीं और कुछ समय हमारे साथ बैठ कर आरादना किया था पास्ड न रमान छे पो पास्ट न प्रेर चे मंच आड़िगाड़ांटा पास्टर साब को आनी के लिए काये पास्टर साब को प्रेयर करने के लिए कर के का है कोटेज मीटिंग आइपें तरवा था और कोटेज मीटिंग रात में खतम करने के लिए हम लोग वहां से सीधे होस्पिटल चलेगे अपड़ की आयनत अनस प्रहोलो लेड़ और तब तक भी वह अपने होश में नहीं था विश्वास परमेश्वर के पास प्रातना में है आप उनके शरीर में जो है शुगर जादा हो गया और उनका जो पैर है वो सड रहा था और वो काट देना है करके कह रहे थे अपड़ कोस्तरंटे है वो कब काटा जाएगा और जब उनको होश आएगा तब सर्जरी करेंगे उस रात में वहां पर जाकर प्रातना की है और मैंने और तब तक ना हिलने वाला वेक्टी तुरंती वो हिल गए अक्सिजन में दो बतकते ने ट्मेटी वेक्टी और छोड़ दिये जो डॉक्टर्स हैं और पुरा परिवार इंतजार कर रहा है और बेटे बेटियां और पोते पोतियां सारे लोग आखे रहा है आई सीओ लोग की अंदर हम लोग सीधे 15 लोग चले गए वह डाक्टर सारे बुचने हैं कौन है ये लोग पास्टर साब प्रेयर करने के लिए आए करके कहते हैं और वह उस रात को हम लोग प्रातना करके आगा है और अगले दिन सूबह हमें कॉल आया थोड़ा रीकवर हो गया करके वहां से इस सुच मार रजो हमने कर्ण भेले भेलें पहने पर दोनूं Damn वहन प्रेंडा किया ख़े वहां पर बातना किया और उन Catholic फिरसे उन्हें हील और वो डिस्चार्ज के लिए अपने खटिया के ऊपर बैठ गया हैं और वो अच्छी चंगाई के साथ वाँ से घर जा गया है अलेलुया अलेलुया परमेश्वर का वचन जब आपके आपास आता है आपके अंदर से छुटकार पाना चाहिए और जो व्यक्ति जो मर चुका है करके क्या हाँ परमेश्वर ने उसे जीवित रखा है और अगले सब्ता में गवाई किले उनको आपके पास लेकर आउगा आपके पास भी ऐसी बहुत सारी अद्बुत गवाई है अद्बुत रूप से आपसे बचाने वाला परमेश्वर ने आपको बचार है तानी देवड ने इरोस कोड़ा सच छी वंगा देव नी आलम लो कुर्चा बटार आप लोग नहीं चलोगे कर लिगा आप लोग नहीं चलोगे कर लेका पड़िगेंची मिमल आने सन्नी दो कुर्च विटार। आस्पिटल में एक पेशन भी नहीं था। अपने भी मारी को मंदप लगा कर अपने शरीर में नहीं रखना। अपने भी मारी को आप सोफा डाल कर बिटा के मत रखना। आस्पिटल में बेट चार्ज एक लाक रुपए एक दिन का करके प्रातना कीचे। आप लोग प्रातना कीचे। प्रभू होस्पिटल का बिल्स को बदल दे। एक लाक रुपए वहाँ अगर मैं सौँगा तो भरना पड़ेगा। एक दिन के लिए एक लाक भरना पड़ेगा। प्रभू मुझे नहीं चेगे। मैं मरने की स्थिती में भी रहूँगा तो मैं आपके मंदिर में आऊँगा। आपकी बैतेस्था में मैं आऊँगा। वहाँ पर मुझे चंगाई को देडे। मुझे डॉक्टर्स की जरूरत ने। आपके शरीर के अंदर जो भी मेवारी का मंदप है उसे तोड़ देजिए। अविश्वास जो है जो विश्वास नहीं है वो सारी चीज़ों को हटा दीजिए। अविश्वास में को आग नहीं हो अविश्वास को आग्या दे। अविश्वास को आग्या दे। निकल अविश्वास को आग्या दीजिए। निकल अविश्वास को आग्या दीजिए। थांकि लॉड। और जो लोग खुशी के साथ रहते हैं, वो पर्व मनाते हैं. वहाँ पर जो है, अर्थी साल से पर्व मनाया जा़ा रहा है. यहाँ से अगर उठेंगे, तो पर्व में पानikesं तो पान में पाड़ा है. खदल ले को को बहुत न वह हिल नहीं पारा नविदक पार नवा को पूत नहीं पारा खाई जल तो नहीं पारा अंदर पंड़क जेत को नहीं पार बतंक मुंड़ हो यू मम्त prison YE डैडी गोड़ पंड़क वा चेलि को यहां पॹल माम पी अब यहां वहां नहीं देखो कोई तो आईगा करके मत सुट हो मैं आपके लिए आउंगा करके कहते है मेरी तरफ देखो मुझे पुकानु मैं आता हूँ आपके लिए श्युमसी उनके लिए उस दिन वहाँ पर गए जब इनको चंगाई दिये और ये अपने बिचोने को उटा कर चले गए वो सीधा वो मंदिर में चले गए अकड़न वाल अड़न नरो और वहाँ पर कैसे आए अप वहाँ से उठकर यहाँ पर कैसे आगए वो क्या कहते है और मुझे एक व्यक्ति ने कहा अपने बिचोने को उटा कर चले आए अब वो कैसे लिए अपने बिचोने को उटा कर चलो करके क्या हो तब एश्यू मसी वहाँ से जा रहे थे मुझे चंगाई जो दिया है वो वेक्ति है अमेन आलेलुगा पेतर योहान, पत्रस और यहुन्ना, मंदिर में जा रहे हैं और मंदिर में जा कर खुशी के साथ, परमिश्वरिश के साथ आनन्द मनाईब उस द्वार के पास, एक लंगड़ा विक्ति वहाँ पर बैटा हुआ था वो खड़ा नहीं हो सकता भाई मुझे कुश्तल दो करके मांगा तो ये लोग ने क्या कहा? सोना चांदी, हमारे पास नहीं हमारे पास क्या है? एश्यू मसी के नाम से तो उटकर खड़ा होजा एश्यू मसी के नाम से उटकर खड़ा होजा जब कहें, वो उटकर खड़ा होगे और जो खड़ा हूँ, वो सीधे मंदिर के अंदर चले गया, आलेलूया, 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 अनिक बेतिस्ता जगह पे रोगी है, हम सभी लोग जा कर उने, इश्यु मसी के नाम से उठा कर उने, यहां पर परणिविश्व के मंदिर में लेकरा हूँ, आलेलूया, आपका विश्वास को आप जीवित रखो, आपके विश्वास को आप और ताकत दो और आपके विश्वास को आप प्राण देते जाओ आपके विश्वास को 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 आपके चंगाई मिले आपकी जितने भी मंडप है वो गिर जाएं और सिर्फ एश्यु मसीही वहां पर रहना है आमेन, आमेन, आमेन